यह शादी कोई आम शादी नहीं है। इस शादी में दुल्हा अपने से दोगुना उम्र की महिला से शादी कर रहा है। दूल्हे ने बाकायदा शादी के लिए कोट पैंट पहन रखा है तो दुल्हन भी नई साड़ी में शादी के लिए हाथों में लाल चूड़ी पहनकर मांग में सिंदूर डलवाने को तैयार बैठी है। शादी से पहले गांव की महिलाएं वह सारा विधि करती हैं जो एक नई नवेली लड़की की शादी में की जाती है। पर यह दुल्हन तो तीस साल की दो बच्चों की मां है जो अपने से छोटे लड़के से प्यार करती थी और उसकी पत्नी के रूप में रहती थी। पर जब गांव के लोगों को इस अवैध रिश्ते की जानकारी मिली तो गांव के लोगों ने शादी की तैयारी करा दी और इसके लिए पंचायत के सरपंच को बुलाया और शादी का इकरारनामा बना और शादी हो गई। आपको पहले इस शादी की पूरी तस्वीर दिखाए, उससे पहले इस दो बच्चे की मां की अपने से छोटे लड़के से प्रेम प्रसंग की पूरी कहानी बताते हैं। दरअसल यह कहानी बिहार के madhepura की है, जहां एक शादीशुदा महिला अपने से कम उम्र के लड़के से प्यार करने लगी। यह प्यार तब परवान चढ़ा जब महिला का पति नौकरी करने बाहर चला गया। यह महिला madhepura जिले के पुरैनी थाना क्षेत्र के मखदूमपुर पंचायत के कहटोली निवासी एक लड़के से दो तीन सालों से प्यार करती थी। पति के नहीं रहने के दौरान अक्सर यह लड़का चौसा प्रखंड के रसलपुर धुरिया पंचायत की दो बच्चे की तीस वर्षीय महिला से मिलने आता था। दोनों के बीच के संबंध की जानकारी पहले तो गांव वालों को नहीं हुई, पर जब लोगों को इस अवैध संबंध की जानकारी मिली तो लोगों ने दोनों को रंगे हाथ पकड़ने के लिए जाल बिछाया और दो दिन पहले जब लड़का महिला से मिलने आया तो लोगों ने दोनों को पकड़ लिया। इसके बाद लोगों ने चौसा थाना क्षेत्र अंतर्गत घोसई गांव में लाकर दो बच्चे की मां तीस वर्षीय महिला को लेकर पंचायत बिठाई। जानकारी के मुताबिक रविवार की रात में लड़का महिला के घर मिलने आया था और जैसे ही ग्रामीणों को इस बात की भनक लगी, वैसे ही महिला के घर में लड़का को पकड़ लिया। इसके बाद लड़का को इस प्यार की सज़ा देने का गांव की पंचायत में ऐलान किया गया। पहले लड़के को नंगा करके जानवर की तरह हाथ पैर को रस्सी से बांधा गया, फिर बांस के सहारे पूरा घोषाई गांव घुमाया गया और फिर स्थानीय ग्रामीणों ने सरपंच की अध्यक्षता में पंचायती के बीच पंचों के सामने पंचनामा बनाकर घुसई मंदिर परिसर में लड़की की शादी दो बच्चे की मां से करा दिया।
अहम बात तो यह है कि जब पंचों ने लड़के और महिला से शादी की बात पूछी तो दोनों ने शादी करने की बात स्वीकार ली। इसके बाद शादी की तैयारियां की गई। लड़के के घर से कोट पैंट मंगवाया गया, फिर महिला को दुल्हन बनाया गया और भरे समाज के सामने दोनों की शादी रचाई गई।
हम बेटा नहि हमें करबै बियाह हमें ई लड़की से हम बियाह नहीं करबै।
अरे कही करबे ने करबो बियाह।
बेटा करतै तऽ बेटा जानतै।
तो अरे तो नहीं ने करबो बियाह बियाह तोरो बेटा ने करबो।
हमें ये लड़की हमरा घर नहीं जाए। ई लड़की हमरा घर नहीं जाए। हमर बेटा जहाँ रखे बेटी के माँ रखे बेटी के मुँह रखे ओकरो पाँच गो माँ रखे। बेटी के यहाँ घर में नहीं रखे।
लड़की के ना करबै तऽ की करबो? नहि सुनी ने जब ऐसा देखो जब करतै तऽ कराय दहो बढ़िआँ से। इएह जो रहो तब बोलतियो हम दौड़ लेबो तऽ होतियै।
बोलते तो झड़बाबै के लेल तऽ नहि ले ओ तऽ बियाह कहलकै बादमे करबै।
सुन बियाह करमे तऽ कहाँ हम राखमे ओकरा?
वीडियो।
कहाँ हम रहबै तो बतेबै तब ने।
बोल जल्दी।
पंजाब जेबै अभी बियाह करके अभी निकली ने जेबै?
हाँ जेतै बढ़िया।
ठीक छै बोलाबो लड़की के बियाह बोलो।
बोलबा सही बोलबा अभी जस्ट बोलबा।
बहरहाल इस शादी की उल्लेखनीय बात तो यह रही कि ये वीडियो सामने आने के बाद भी अब तक पुलिस या प्रशासनिक स्तर पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। बता दें, यह पूरा मामला चौसा प्रखंड के रसलपुर धुरिया पंचायत के श्याम टोला का है। खुलासा के लिए पटना से प्रमोद झा की ये रिपोर्ट।